तो गाईज क्या आप लोग जागते हैं कि हमारे मरने के बाद हमारे Facebook अकाउंट का क्या होगा हमारे social media अकाउंट जो है Facebook है Instagram है इनका क्या होगा तो दोस्तो जीवन का कोई भी भरोसा नहीं है आज मैं आपको ये ट्रिक बता रहा हूँ क्या पता कल मुझे ही जिन्दी की किक कर दे तो guys इसके लिए आप लोग अपना उत्रादिकारी set कर सकते हैं हम ये decide कर सकते हैं कि हमारे बाद हमारे social media accounts का क्या होगा तो guys facebook आपको एक memorialization का option देता है जिसमें आप ये set कर सकते हो कि आपके बाद आपका account कोई भी manage करेगा और अगर आप नहीं चाहते हो कि आपके बाद आपका account कोई भी manage करे तो आप उसे auto delete होने का भी हुक्म दे सकते हो इसके लिए guys आपको facebook open करना है यहां से आपको setting पर जाना है setting पर जाने के बाद आपको setting open कर लेनी है इसके बाद आपको personal and account information पर जाना है इस पर जाने के बाद आपको नीचे account ownership and control का option दिखता है इस पर जाना है इसके बाद memorialization setting open करनी है इसके बाद choose legacy contact memorialization setting open करने के बाद choose legacy contact यहां से हम लोग search कर सकते हैं जिसको भी आप लोग अपना उत्रादिकारी select करना चाहते हैं यहां से आप उसे choose कर सकते हैं अगर आप किसी को भी अपना वारिस नहीं चुनना चाहते हो आप चाहते हो कि यह delete after death हो जाए तो आप यहां से delete account after death को select कर सकते हो आप किसी को वारिस बना भी देते हो तो वो आपके मैसेज नहीं देख पाएगा नहीं वो आपके अकाउंट से कभी भी post कर पाएगा सिर्फ वो tag को remove कर सकता है आपका profile picture बदल सकता है और इसके अलावा वो आपके अकाउंट को कुछ भी manage नहीं कर पाएगा